Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा टू कलर में डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये डिज़ाइन आप बेबी के सभी वुलन प्रोजेक्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोई बेबी सूट बना रहे हैं तो उसके लिए डिज़ाइन बहुत प्यारा है। Gents sweater के लिए अच्छा डिज़ाइन है, लेडीज़ कार्डिगन के लिए और लेडीज़ कैप के लिए भी अच्छा डिज़ाइन है। आप इसे बेबी कैप के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ब्लैंकेट के लिए प्यारा डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन की रॉन्ग साइड कुछ इस तरीके से दिखाई देती है। ये जो डिज़ाइन है ये आप किसी भी डार्क और लाइट कलर में बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस डिज़ाइन को बनाना। यहाँ पे हमने देखिए चार सिलाइयों का बॉर्डर बना लिया है। उसके बाद हमने फंदे ले लेने हैं टू के मल्टीपल में, प्लस में वन लेंगे तो हमारा डिज़ाइन सेट हो जाएगा और दो फंदे और लेंगे जो हमारे एच में लगेंगे। तो यहाँ पर हमने टोटल पंद्रह फंदे ले लिए हैं। रो वन बिनेंगे हम राइट साइड से, सिक्स रो रिपीट पैटर्न है। तो रो फर्स्ट से हम शुरू करेंगे, सीधी तरफ से आएगी ये सिलाई। पहले फंदे को स्लिप कर देना है और पूरी आपको यहाँ पर जो बाकी के फंदे हैं उनको सीधा बिन लेना है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आने वाले वीडियोस में आपको बहुत ही ईजी और बहुत ही प्यारी डिज़ाइनें मिलने वाली हैं, तो देखिएगा ज़रूर। यहाँ पे हमने रो फर्स्ट कंप्लीट कर लिए, सीधी सिलाई हमने कंप्लीट कर ली, सीधा बिन के रॉन्ग साइड की तरफ आए हैं और इस पूरी सिलाई को हमें उल्टा बिन लेना है। देखिए इस तरीके से। तो दूसरी सिलाई है रॉन्ग साइड की तरफ आएगी, इसको आपको उल्टा बिन के कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पर हमारी दूसरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम रो थर्ड पर आएंगे। रो थर्ड हमारी राइट साइड की तरफ आएगी। पहले फंदे को स्लिप करेंगे। अगर आप पहले फंदे को बिनते हैं तो पहले फंदे को सीधा ही बिनिए और बाकी के सभी फंदों को हमें सीधा बिन के रो को कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पे हमारी तीसरी सिलाई जो है राइट साइड की कंप्लीट हो गई है। रो फोर पर आ गए हैं, चौथी सिलाई है रॉन्ग साइड की तरफ आएगी। पूरे ही फंदे को आपको उल्टा उल्टा बिन लेना है। तो यहाँ पर हम चौथी सिलाई कंप्लीट करते हुए और यहाँ पर हमारी रोज कंप्लीट हो गई है। देखिए लास्ट के फंदे कंप्लीट हो गए। अब यहाँ पर देखिए हमारी चार सिलाइयाँ कुछ इस तरीके से आएगी, जो हमने सीधी और उल्टी ही बिनी है, राइट साइड से सीधा और रॉन्ग साइड से उल्टा। तो इसके बाद हमें अपनी देखिए पांचवी सिलाई बिनाई, देखिए रॉन्ग साइड से इस तरीके का दिखाई देगा। अब हमें पांचवी सिलाई बिनेंगे और पांचवी सिलाई पे हम कलर को चेंज करेंगे। तो यहाँ पर हम अपना सेकेंडरी कलर लगा रहे हैं। पहले फंदे को हम सीधा बिनेंगे, टाइट कर देंगे फंदे को। अब यहाँ पर देखिए हमें कैसे बिनना है। यहाँ पे हमारी देखिए टू के मल, टू के मल्टीपल में जो है इसके हम पहले फंदे को उतार लेंगे, यानी कि बिना बिने दूसरी सिलाई पे ले लेंगे। फिर दूसरे फंदे में एक बार सीधा बिनेंगे, एक बार ऊन इस तरीके से सिलाई पे लपेट लेंगे, फिर उसी फंदे को एक बार फिर से सीधा बिन देंगे। तो हमने यहाँ पर देखिए एक फंदा स्लिप किया और दूसरे फंदे में तीन फंदे बनाए, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर दूसरे फंदे में एक बार सीधा बिनेंगे, एक बार ऊन सिलाई पे लपेटेंगे इस तरीके से, और फिर उसी फंदे को हम एक बार फिर से सीधा बिन लेंगे। तो हमें तीन फंदे बनाने हैं एक फंदे के। एक फंदा स्लिप किया, एक बार सीधा बिना, एक बार ऊन सिलाई पे लपेटा, एक बार फिर से सीधा बिना, एक फंदा स्लिप किया, दूसरे फंदे को एक बार सीधा बिना, एक बार ऊन सिलाई पे लपेटा, फिर उसी फंदे को एक बार फिर से सीधा बिना, एक फंदा स्लिप, दूसरे फंदे में एक बार सीधा बिनना है, एक बार सिलाई पे ऊन लपेटना है, फिर उसी फंदे को एक बार फिर से सीधा बिन देना है। फिर एक फंदे को स्लिप करेंगे, दूसरे फंदे में एक बार सीधा बिनेंगे, ऊन को सिलाई पे लपेटेंगे, उसी फंदे को एक बार फिर से सीधा बिनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, लास्ट के फंदे को सीधा बिनते हुए रो को कंप्लीट करेंगे। रो सिक्स आ जाएगी हमारी, रॉन्ग साइड की रो आएगी। यहाँ पर हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो जाएगा। इसे देखिए कैसे बिनना है। पहले फंदे को स्लिप करेंगे, अब ऊन को हम आगे की तरफ कर देंगे, यानी कि ये देखिए इस तरफ सीधा जिस तरफ है उस तरफ हम ऊन को कर देंगे। देखिए इस तरफ सीधा है, ये रो सिक्स है जो हमारी रॉन्ग साइड की तरफ आएगी। ऊन को आगे की तरफ करेंगे, जो हमने फिफ्थ रो पे फंदा स्लिप किया था उसे हम सिक्स रो पे भी स्लिप करेंगे। तीन फंदों को एक साथ सिलाई में लेंगे, देखिए इस तरीके से, और सीधा बिन देंगे। ऊन को आगे की तरफ ही रखना है, यानी कि सीधी तरफ। तीनों फंदों को एक साथ बिना, फिर हमने एक फंदा स्लिप किया, तीन फंदों को एक साथ सिलाई में लेना है और सीधा बिनना है। तो यहाँ पर हमारा तीन फंदों का एक फंदा बन जा रहा है। एक फंदा स्लिप करा, तीनों फंदों को सिलाई पे लिया, सीधा बिना, देखिए इस तरीके से। फिर एक फंदा स्लिप करा, तीनों फंदों को सिलाई पे एक साथ बिनना है, यानी कि तीनों फंदों को एक साथ सिलाई पे लेके एक बार सीधा बिन देना है। तो यहाँ पे तीन फंदों का एक फंदा वापस से बन जाएगा। एक फंदा स्लिप करेंगे, तीनों फंदों को एक साथ सिलाई में लेके सीधा बिन देंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, तीनों फंदों को सिलाई में लेके सीधा बिनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, ऊन को अपनी तरफ करेंगे, लास्ट के फंदे को उल्टा बिनते हुए रो को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे हमारा डिज़ाइन जो है कंप्लीट हो गया है। अब हम फिर से अपनी रो फर्स्ट बिनेंगे जो हमारी राइट साइड से आएंगी आएगी। ऊन को हम चेंज करेंगे और जो हमने पहले पहली सिलाई पे ऊन लगाया था वही ऊन से हम बिनेंगे, यानी कि अपने दूसरे कलर से हम रो फर्स्ट बिनेंगे। तो यहाँ पे हमारी एक बार फिर से डिज़ाइन शुरू हो गई है। सिक्स रो रिपीट पैटर्न है और ये सिक्स रो की फर्स्ट रो फिर से शुरू हो गई है। पूरी सिलाई को आपको सीधा सीधा बिन देना है। जो फंदे हमने पांचवी और छठी सिलाई पे स्लिप किया था उसको भी हमें जब हम सेकंड टाइम डिज़ाइन डालेंगे तो उसको हम सभी फंदों को सीधा ही बिनेंगे। तो यहाँ पे हमारी एक बार फिर से रो फर्स्ट हमने कंप्लीट कर ली सीधा बिनकर। अब रो सेकंड आएगी हमारी जो रॉन्ग साइड की तरफ आएगी और उसको हम उल्टा बिन के कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है, छोटा सा डिज़ाइन है, बिगनर्स के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप कुछ छोटा प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं या आप अगर कुछ हल्का डिज़ाइन चाहते हैं तो आप इस डिज़ाइन को यूज़ कर सकते हैं। आप इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं और दो रंगों में भी बना सकते हैं। दो रंगों में मैं आपको बता रही हूँ, मल्टी कलर में भी आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। अब इसके बाद आप फिर से चार दो सिलाइयाँ और सीधी उल्टी बिनेंगे और फिर अपनी पांचवी छठी सिलाई पे डिज़ाइन को बनाएंगे। तो जब आप इसे थोड़ा कंटिन्यू रखेंगी तो आपका डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ये मैंने थोड़ा सा डार्क और लाइट में बनाया है तो ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। आप इसी तरीके का कोई कलर लीजिए जब इस डिज़ाइन को बनाइए, डार्क और लाइट में डिज़ाइन प्यारा लगता है। तो बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है, बहुत ही ईजी डिज़ाइन है। आप एक बार इस डिज़ाइन को किसी भी प्रोजेक्ट में डाल के देखिए, बहुत ही प्यारा लगता है। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।